So hey guys welcome to ideal techguru मेरा नाम विवेक है। सो, दोस्तों एक्सेल के इस वीडियो सीरीज में हमने लास्ट वीडियो में जो है गो टू के ऑप्शन के बारे में जो है स्टडी किया था। सो आई होप आप उस पर प्रैक्टिस किए होंगे और आपको उसका कंसेप्ट क्लियर होगा। अब हम इनसे आगे बढ़ेंगे और आज के इस वीडियो में मैं आपको जो है अपने excel file पे जो है लॉक लगाना सिखाऊंगा। सो अगर आप अपने excel file पे कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा पे काम कर रहे हो तो ऐसे में ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने excel file को जो है प्रोटेक्ट करके रखो। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, लेट्स अज्यूम आपने कोई एक ऐसा फाइल बनाया जहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा जो है आपके पास है और उस पर आप काम कर रहे हो और वो फाइल जो है किसी दूसरे व्यक्ति को भी देना है, तो यहाँ पे आप जो है ये डिसाइड कर सकते हो कि किसी अदर व्यक्ति को अगर हम ये फाइल देंगे तो क्या वो सिर्फ इस फाइल को जो है रीड कर सकता है या उसमें चेंजेज भी कर सकता है। सो इसलिए जो है हमें अपने एक्सेल सीट पे अगर कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा है तो वहाँ पे हमें लॉक लगा के रखना चाहिए। सो कैसे हम लगाएंगे आज के इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। सो यहाँ पे जो है मैंने एक डमी सा जो है डेटा लेके आया है जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि इस पे लॉक लगा के और देन जो जो भी हमारा प्रोसेस है हर एक चीज़ बताऊंगा। सो सिंपल सा जो है एक मैंने टेबल बनाया है। तो सबसे पहले हमें अपने डेटा को जो है सेव करना होगा और अगर आपके पास ऑलरेडी कोई फाइल है जो कि पहले से सेव है आपके सिस्टम में तो आप उसको सेव एज कर सकते हैं। सो फिलहाल मैं अभी इसको सेव नहीं करके रखा हूँ, तो मैं आऊँगा फाइल पे, देन आऊँगा सेव पे और सेव में जो है आप अपना लोकेशन चूज करोगे। तो इन जनरल अगर आपको अपने पीसी के अंदर करना है तो दिस पीसी पे आके यहाँ से जो भी रिसेंटली फाइल होगा वो आपको दिख जाएगा। अदरवाइज ब्राउज पे क्लिक करेंगे तो देखो ये लोकेशन है जहाँ पे अभी आपका डेटा जो है सेव होने वाला है। आप अपने लोकेशन को चेंज भी कर सकते हो। सो लेट्स अज्यूम मैं यहाँ डाउनलोड में इसे करना चाहता हूँ तो यहाँ पे कर लूँगा इसको सेलेक्ट। तो आ, मैंने लोकेशन अपना यहाँ पे सेट कर लिया, राइट। उसके बाद यहाँ पे हमारा जो है फाइल का नाम है। सो लेट्स अज्यूम यहाँ पे मैं कर देता हूँ इम्पोर्टेंट डेटा, ऐसा मैं इस फाइल का नाम दे रहा हूँ। और देन जो है इसका टाइप होगा। सो इन सारे को जो है आप सेम रखोगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा देखो टूल्स का। सो आप इस टूल्स पे आओगे और यहाँ पे जो है जनरल ऑप्शन आपको दिखेगा, तो आपको इस जनरल ऑप्शन में जो है क्लिक करना है। सो टूल्स के अंदर आप जनरल ऑप्शन पे आओगे। सो जनरल ऑप्शन में अब देखो आपके पास जो है ये टॉप अप ओपन होगा और इसके अंदर जो है कई सारे हमें ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो ये हमारा ऑलवेज क्रिएट बैकअप। सो ये क्या होता है, अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करके रखते हो तो जब कभी भी अगर आप कोई इंपॉर्टेंट डेटा पे काम कर रहे हैं तो उसका जो है एक बैकअप बना के एक्सेल का सीट जो है रखेगा। अब इसका यूज आप कहाँ पे आप कर सकते हो। सो लेट्स अज्यूम आप अपने सिस्टम पे जो है काम कर रहे हो और किसी कारणवश से या तो इलेक्ट्रिसिटी चला गया या किसी कारणवश से जो है आपका सिस्टम जो है शट डाउन हो जाता है, ऑफ हो जाता है और आप अपने एक्सेल की सीट को जो है सेव करके नहीं रखे हो, तो उन केसेस में जो है ये जो ऑप्शन है इसको अगर ऑन करके रखोगे तो जो भी आपका डेटा है उसका एक बैकअप बन के रहेगा। सो अभी इसका बैकअप हम कहाँ पे बनाएंगे और किस तरीके से इस पे हम काम करेंगे इनके बारे में जो है हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उनसे पहले हमें नीचे देखो फाइल शेयरिंग के अंदर हमें दो ऑप्शन दिख रहा है, एक पासवर्ड टू ओपन और दूसरा जो है पासवर्ड टू मॉडिफाई। सो आप जो है यहाँ पे इस फाइल को ओपन करने के लिए अगर पासवर्ड देना चाहते हो तो पहले वाले में चूज करोगे, और देन अगर आप ऐसा चाहते हो कि कोई व्यक्ति जो है अगर इसमें मॉडिफाई करे तो उनको जो है पहले से पता होना चाहिए पासवर्ड। सो दोनों ऑप्शन जो है आपके पास है। सो सबसे पहला ऑप्शन है कि ओपन करने के लिए आप क्या पासवर्ड दोगे। सो यहाँ पे जो है वन टू थ्री मैं दे रहा हूँ ओपन करने के लिए, और मॉडिफाई करने के लिए आपका क्या पासवर्ड होगा, दोनों सेम भी हो सकता है या अलग भी हो सकता है। इन जनरल अगर आप दोनों दे रहे हो तो दोनों के लिए जो है आप अलग अलग डालो। सो मॉडिफाई के लिए मैं यहाँ पे वन टू थ्री और देन जो है फोर डाल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ से सिंपली मैं ओके कर दूंगा। तो जो हमारा ये एक्सेल का सीट है ओके करोगे तो ये हमें कंफर्म पासवर्ड का जो है ऑप्शन मिलेगा। सो कंफर्म पासवर्ड में जो सबसे पहला पासवर्ड आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है, ये जो है पासवर्ड आपका ओपन करने का। सो अगर आपने ओपन करने का पासवर्ड जो दिया है वो, वो जो है यहाँ पे देना है। सो वन टू थ्री मैं डालूंगा और देन जो है ओके करेंगे, और देन जो है मॉडिफाई के लिए हमें पासवर्ड पूछा जाएगा। तो मॉडिफाई के लिए था मेरा वन टू थ्री और देन फोर, तो इसको डाल के यहाँ से ओके करेंगे और देन यहाँ से सिंपली आप अपना लोकेशन वगैरह चेक करके इसको सेव कर लो। अब जो ये एक्सेल का सीट है ये जो है अब पूरी तरीके से लॉक हो चुका है। अभी इसको चेक करने के लिए मैं क्या करता हूँ, अपनी सीट को जो है क्लोज करता हूँ, और क्लोज करने के बाद मैं अगेन अपने एक्सेल को विंडो आर से जो है रन कमांड ओपन करके एक्सेल को ओपन करूंगा और उस सीट को जो है ओपन करूंगा। अब सीट को ओपन करने के लिए अगर आप एक्सेल ओपन करते हो तो मे बी आप अगर ट्वेंटी वन वर्जन यूज नहीं करो तो आपको लेफ्ट साइड में जो है रिसेंट दिख जाएगा, और मेरे में यहाँ पे जो है देखो ट्वेंटी वन एक्सेल का वर्जन है तो यहाँ पे हमें रिसेंट जो है सीट दिख जाएगा। तो आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हो, या इससे बेटर वे क्या होता है हमारा ओपन करने का। सो सिंपली हम यहाँ ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी और ऑप्शन है जहाँ से जो है आप चेकआउट कर सकते हो, जो हम इन जनरल यूज करते हैं। ओपन पे आए, देन ब्राउज पे क्लिक करते हैं और देन जो है अपना लोकेशन जहाँ पे भी हमने फाइल सेव करके रखा है, सो हमने डाउनलोड के अंदर रखा था, और यहाँ पे जो है हमारा फाइल का नाम, सो इंपॉर्टेंट डेटा था हमारा ये, और देन यहाँ पे ओपन करेंगे। जैसे देखो ओपन पे मैंने क्लिक किया तो हमें यहाँ पे कह रहा है कि इंपॉर्टेंट डेटा जो भी आपका फाइल का नाम है इज प्रोटेक्टेड। अब इसको ओपन करने के लिए जो है हमें पासवर्ड देना होगा। यहाँ पे हम कौन सा पासवर्ड देंगे, जो पासवर्ड जो है हम ओपन करते समय फिल किया था। सो लेट्स से जो यहाँ पे कोई मैं गलत पासवर्ड दूं और यहाँ ओके पे क्लिक करूंगा तो मुझे देखो यहाँ पे एरर आ जाएगा, कहेगा कि आप जो है पासवर्ड सही नहीं डाल रहे हो। सो ये चीज़ जो है आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। और अगेन मुझे क्या करना होगा, ब्राउज पे क्लिक करना होगा, इसको सेलेक्ट करके ओपन पे क्लिक करेंगे तो अब इस समय मैं सही पासवर्ड देता हूँ। ये जो पासवर्ड है ये मेरा ओपन का है, यहाँ से ओके करूँगा तो देखो यहाँ हमें नेक्स्ट ऑप्शन पूछा जा रहा है कि आप जो है यहाँ पे पासवर्ड डालोगे वो मॉडिफाई के लिए। अगर आप मॉडिफाई का पासवर्ड नहीं देते हो तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है रीड ओनली। सो अगर आप इस रीड ओनली पे क्लिक करोगे तो आप सिर्फ इसके डेटा को जो है रीड कर सकते हो, उसमें कोई भी मॉडिफाई नहीं कर सकते हो। सो वो चीज़ जो है पहले हम चेक कर लेते हैं और देन जो है हम मॉडिफाई के लिए जो है यहाँ पे पासवर्ड डाल के आगे काम करेंगे। फिलहाल मैं रीड ओनली पे करूँगा तो देखो वो सीट जो है यहाँ पे ओपन हुआ है, लेकिन यहाँ पे अभी अगर आप यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन डालोगे तो देखो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हमारा फिल हो रहा है। लेकिन मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, तो ये एक्चुअल में मॉडिफाई नहीं हो रहा है। अभी आप यहाँ पे आओ, फाइल पे आओ और इस डेटा को जो है सेव करने जाओगे तो देखो यहाँ पे आपको एरर आएगा, we can not save important, आप जो भी फाइल का नाम दिया वो। सो ये चीज़ समझ में आया कि अगर हमें मॉडिफाई का ऑप्शन नहीं रहेगा तो हम अपने इसको जो है मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। सो, अभी इसको मैं क्लोज करता हूँ और यहाँ पे हमें देखो फिर से सेव का ऑप्शन मांग रहा है। सेव पे मैं क्लिक करूँगा तो एक नया सीट जो है ये हमें सेव करने के लिए कहेगा, लेकिन हमें उस सीट में जो है हम चेंजेस नहीं कर सकते हैं। सो, यहाँ पे फिलहाल मैं डोंट सेव करूँगा और इसको भी मैं क्लोज करता हूँ। अगेन मैं अपने एक्सेल को जो है ओपन करूँगा और अगेन मैं अपने उस सीट को जो है ओपन करूँगा। इस समय मैं क्या करता हूँ, ब्लैंक वर्कबुक लेता हूँ, फाइल पे आऊँगा और देन जो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन है ब्राउज करके डाउनलोड के अंदर आके इंपॉर्टेंट डेटा को जो है यहाँ पे ओपन करूँगा। जैसे ओपन किया मुझे सबसे पहला पासवर्ड पूछ रहा है इसको ओपन करने के लिए। सो वन टू थ्री मेरा था ओपन करने के लिए, देन ओके पे क्लिक करूँगा। अब मेरा जो है पासवर्ड वो अप मॉडिफाई करने के लिए तो वन टू थ्री फोर जो है मेरा ये था और देन यहाँ से ओके पे क्लिक करूँगा तो देखो एक नया सीट जो है आपको मिल जाएगा। आई I mean वही सीट नए टैब में मिल जाएगा। पीछे वाले टैब को मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ और अब आप यहाँ पे कोई भी अगर अपडेट करना चाहते हो, मॉडिफाई करना चाहते हो इस सीट को, तो सीट को मॉडिफाई कर सकते हो। देन यहाँ से सेव पे क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। सो ये इस तरीके से जो है हम अपने सीट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हम जिसको पासवर्ड देंगे वही जो इसमें चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आया होगा और आप इस पे जो है प्रैक्टिस करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में जो है हम बात करेंगे कि कैसे जो है मैं अपने इस एक्सेल सीट का जो है एक बैकअप बनाऊंगा और बैकअप का जो लोकेशन है वो बाय डिफ़ॉल्ट मैं सेट करूंगा कि मेरा जो बैकअप का फाइल है वो कौन से लोकेशन पे जो है सेव होना चाहिए। तो हर एक चीज़ जो है हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इन टर्म्स के बारे में। सो तब तक के लिए मुझे दीजिए थोड़ा सा समय।